नमस्कार मेरा नाम निशा उज़ा है और आप DTW24 News देख रहे हैं आज हम कुमरार विधानसभा के BJP विधायक अरुन कुमार सिनहाजी के साथ हैं जिनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि BJP के इस साल के विधानसभा चुनाओ का एजेंडा क्या होगा और साथ ही ये भी कि कुमरार विधानसभा के लिए अभी तक अरुन सिनहाजी ने कितना जादा काम किया है सबसे पहले मैं आपसे एक कोशन पूछना चाहूंगी कि अपने विधानसभा च्छेत्र के लिए आपने कितना काम किया है और इस साल बीजेपी किस एजेंडे के साथ मादान में उतर रहा है। देखिए आपको इसके पहले मैं यह बताना चाहूंगा कि इसमें केंद्र की सरकार भी हमारी है, बिहार की सरकारी भी हमारी है, और यहां के सांसत भी हमारे हैं, विधायक तो मैं हूँ ही, नगर निगम भी हमारा है, तो इसलिए सब के कामों को एक साथ जोड़कर दिखना हम केंद्रिये बातों को देखे हैं, मुझे सब में सब किया, यह आपने तो नहीं किया था, लेकिन मैं यही कहना चाहता है कि सारए सरकार और सबके कामों का स्थए और फायदा और नुक्सान हम सब ही को हने वाला, आप केंद्र की बात करें, तो आप देखेंगे कि चाह हो ती हो और चाह सर्जिकल स्ट्राइक की बात हो या गरीबों के को गैस कनेक्षन देने का देने की बात हो अब यहाद सरकार की बात करें तो कोरोना महामारी में जिस तरह से सरकार खड़ी हुई और पठना की बात लिये तो कई जगे स्ट्रॉण लगा के हम लोगों ने किसीको भूका नहीं रहने दिए और पिछली बार जो जल्जमाव麵 के, विधानसवाद छेत्र में मुझें। जलजमाव था तब यहाथ की ठीटि घूम घूम कर वहां लोगों को पैशे बाट रहते रह थे उसपर क्या चुआा announcement पपुजादों ने जरूर किया था और जो आदमी काम बढ़िया करे उसको करना चाहिए लेकिन पपुजादों जितना किये ने उससे ज़्यादा दिखावा भी किये ये भी बात साथ हम लोगों में आज मैं लोगों से बात कर रहा था कंकड़बा के लोगों से कई घरों में इतना जादा रासन इस जल जमाओं के समय में इकठा हो गया था सरकार के तरब से भी साहता दी जा रही थी हम लोगों के तरब से भी साहता दी जा रही थी पपुजादों के साथ के तरब से भी साहता दी जा रही थी पपुजादों के साथ के तरब से भी साहता दी जा रही एक इसके में एक ही बात कहेंगे जो तार पे गुजरी है वो किसी ने नहीं जाना आज तार साज से निकली वो धुन सब ने सुनी तो धुन तो सुना दिये लेकिन कस्ट में हम सभी लोग थे और कस्ट में सरीक होकर जमाने को हर बार हेल्प करते थे कुमरार को हम लोग गंटे के भीतर हम पानी निकाल देंगे और हमें 4 और 6 घंटे वैपानी को निकाल दिया और अभी तक यही हुआ है इसके अलमाँ आप रहासनकार्ड का दिख लिई उस पारोना मा मारी में रहासनकार्डा का वीतरन गरीबों को अभी भी ना सनकाड आग हैं और उनको अर्थिक साह्य का हमारे केंडर सरकार पर यह नहीं कर दिए नहीं और पार्कों का सथार कर सकते हूं इतना पार साल से मैं हूँ 15 साल पहले आप चले जाएए वहां मवेसी और कुड़ादान था वहां से जाने का मन नहीं करता था मागता था आज वहां कितना सुन्दर लग रहा है वह आपने जो भी बताया 370 की बात हो या फिर आपने तीन तलाक की बात कहीं वह एक कहीं ना कहीं हम overall देख कि कह रहे हैं कि इस बार का mu gesund Now जो है कहीं ना कहीं बिरोजगारी होने ौला बीज़é पी ऐसा क्या कर देगा एक यूवाओं के लिए कि इस बार बीज़े पी की सरकार करगे भिहार में है वैसे बात बर यह जो बिरोजँजारी का मामला है ये लोकल मामला नहीं है, लोकल के साथ रास्टिया मामला भी है, तो वो जो अच्छी बाते थी, उसको आपने ये कह के धीरे से, मेरी पूरी बात सुनी, आपने कह दिया वो अच्छी बात, आपको भी सुना चाहिए, वो अच्छी बात है, और ये अगर लोकल इसू है, तो ये र भाड़ी नहीं है यह मामला रास्टी अस्तर का है और भिरोजगारी के मामले में अच्छा सवाल आपने उठाया हम स्वा रोजगार पर सरकार के पास होना भी ने ज़िए और नहाई कि वो सारे वियुकों को नौकरी सरकार कारी युकरी देदी उनको इतना हम और हमारे मुख्य मंत्री और प्रदान मंत्री की योजनाएं स्वारोजगार की कि वो अपने कुटू रुद्योग करें, अपने छोटी छोटी फैक्टरी बैठा हैं, उसके एक्सपर्ट हों और अपने साथ साथ उसके लिए फंड मोया करना, उसकी ट्रेनिंग देना और उसके अपने साथ साथ दूसरे को भी स्वाब लें, आत्मनिर भारत, आत्मनिर भर बिहार और आत्मनिर भर कुम्रार, यही तो स्लोगन है इस समय का, और इसे पर हम चुना भी लड़ेंगे, हम ये कभी नहीं कहेंगे दूसरे लोगों के तरह से, और ये संभव भ ही है कि सरकार नौकरी सरकार का काम है देश की शुरक्षा बढ़ी-बढ़ी पॉलिसी बनाना और स्वाएसी स्थिती पैदा करना कि लोग दूसरों को नौकरी दें अपने तो नौकरी लें ही अपने तो बैठाएं और वो काम हमारे यादरनी नरेंद्र मोदी नितीश कुमार हम और पूरी जो गवर्मेंट की टीम है और हम धन्यवाद देंगे विहार की जंता कुम्रार की जंता पटना की जंता और देश की जंता को कि वह इस भी इस बात को समझ रही है और आत्म निर्वर भारत आप में पर विहार, आप में पर पतना और कुम्रार इसका स्लोगन अब बड़ी जोड से उठी है। अगर मैं आपसे कुम्रार विधान से बागी पसनली बात करूँ तो अभी तक आपने जितना भी लोगों के लिए काम किया, इस बार आप क्या लोगों के लिए ऐसा करेंगे, आपने कुछ सोचा होगा, एजंडा होगा आपका इस बार की चुनाव में क्या है। यह एक तो यहां जल जमाओं की समस्या, वो हमने बहुत हथ तक इस बार दूर किया है। इसको और इस अस्तर पर ले जाएंगे कि यह समस्या पिर कभी नहीं ऊच्छे पहला। दूसरा यहां की समस्या है पेजल जल जमाओ बरसात में जल जमाओ और अंदीने पेजल की समस्या वो भी हमारी सरकार कर रही है लेकिन उसमें बहुत कुछ काम बाकी है सिकायतें आ रही है उसको हम ठीक करेंगे समस्या जो है आप जो स्वारस पर आत निर्भरब कुमरार और आत निर्भर पटना आत निर्भरब बिः송 भारत इसके तरफ हम जोड़ देंगी उसके के अलामाँ पटना के बिसर्वह ने हमने कुछिस किया है कि जो स्माट सिटी की बात कहिए है उसमें कुमरार भी दान स्वाच्छेतर को नहीं लिया गया, पूरे पटना को नहीं लिया गया, हमने इसके लिए वाज उठाया और हम अगर दुबारा भी धायक बन कर आते हैं, सरकार हमारी बनती है तो हम पूरे पटना को ऐसा स्मार्ट सिटी बनाने की कल्पना और उस पर जोड देंगे जो दुनिया में पहले जब दुनिया में सहरों का नाम लिया जाता नगरी का नाम लिया जाता तो पाटले पुद्र का नाम लिया जाता था उसी तरह से दुनिया और भारत के नक्से म वन टू टेन भारत में ये पटना आए इस तरह की मेरी कोशिस रहेगी तो ये हमारे साथ अरुन कुमार सिन्हा जी थे जो कि कुम्रार के विधायक हैं और इन्होंने साफ यही कहा कि इस बार का एजंडा जो है वो सीधा एक ही होने वाला है और वो है आत्म निर्भर साथ में ये जो लोग इस मुद्दे को उठा रहे हैं कि बेरोजगारी बहुत जादा बढ़ गी है जो युवा आए दिन आंदोलन कर रहे थे इन्होंने इस पर भी बात कहा और कहा है कि रोजगार देले का सरकार जो है वो काम कर रही हो